अस्सलामुअलैकुम। तो कैसी है मेरी वाईटी की छोटी सी फैमिली? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी यहाँ पर अच्छी हूँ। आज हम Roshan kitchen में आपके साथ शेयर करने वाले हैं उड़द और चने की दाल की बहुत ही आसान सी रेसिपी, जो दिखने में जितना अच्छा लगेगा स्वाद भी उसका उतना ही ज़्यादा अच्छा आने वाला है। तो देख सकते हैं बहुत ही लजीज बनकर तैयार हुई है और आज हम यही रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहें और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, क्योंकि आप मुझे सपोर्ट करेंगे तभी तो मैं आगे बढ़ सकती हूँ ना। तो मैंने यहाँ पर ली है चने की दाल और उड़द की दाल। ये छिलके वाली दाल है उड़द की। मैंने यहाँ पर दो कटोरी उड़द की दाल ली है और आधी कटोरी यहाँ पर मैंने चने की दाल ली है। आप यहाँ पर दाल को कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो चलो हम बना लेते हैं, शुरू करते हैं हम वीडियो को। कुकर लिया है और हम यहाँ पर इसके अंदर तेल ऐड कर देंगे। तेल गरम हो गया है। मैं यहाँ पर अब इसमें लहसुन की कलियाँ ऐड कर दूँगी और हमको इसको कुछ देर तक फ्राई होने देना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता। मैं यहाँ पर इसमें सूखी लाल मिर्ची भी ऐड कर दूँगी। लहसुन यहाँ पर फ्राई हो चुकी है, उसका कलर चेंज हो चुका है। हमारी जो लाल मिर्ची ऐड की थी हमने, उसका भी कलर चेंज हो चुका है। मैं यहाँ पर अब इसमें ज़ीरा ऐड कर दूँगी। ज़ीरे को मैंने हाथों में क्रश करके ऐड किया है। फिर मैं यहाँ पर इसमें प्याज ऐड कर दूँगी। मैंने एक बड़ी प्याज ली है, उसको कट कर लिया है। हरी मिर्ची ऐड कर रही हूँ यहाँ पर मैं। ये तीखी वाली है, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। आपको कितना स्पाइसी पसंद है उस हिसाब से यहाँ पर आप मिर्ची ऐड करिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर इसमें लाल मिर्ची पाउडर भी ऐड करने वाले हैं। अच्छे से हम यहाँ पर मिक्स कर लेंगे और उसके बाद मैं यहाँ पर इसमें टमाटर ऐड कर दूँगी। मैंने यहाँ पर एक टमाटर को कट करके रखा है, वही मैं यहाँ पर इसमें ऐड कर दूँगी और हमको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और कुछ देर तक ऐसे ही हमको इसको फ्राई करना है। चला लेंगे हम इसको अच्छे से और इसको हम यहाँ पर कुछ देर के लिए फ्राई होने देंगे। गैस की फ्लेम यहाँ पर मैंने बढ़ाई हुई रखी है। देख सकते हैं आप यहाँ पर बहुत ही आसानी से बनने वाली है ये दाल। अच्छे से ये भून चुका है। मैं यहाँ पर इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूँगी। मैंने यहाँ पर एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमको यहाँ पर इसको कुछ सेकंड के लिए भून लेना है। अच्छे से हमको यहाँ पर मिक्स कर लेना है और अब मैं यहाँ पर इसमें हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर ऐड करूँगी। आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्ची पाउडर को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर इसमें डबल तड़का देने वाली हूँ तो वहाँ पर मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर का इस्तेमाल ज़रूर करूँगी।
तो आप मिर्ची को अपने हिसाब से ही ऐड करें। आप चाहें तो यहाँ पर हरी मिर्ची भी स्किप कर सकते हैं, एक से दो डाल सकते हैं, जितना स्पाइसी आपको पसंद है उसी हिसाब से आप यहाँ पर मिर्ची ऐड करना, ठीक है। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मैं यहाँ पर इसको एक मिनट तक ऐसे ही भून लूँगी। देख सकते हैं आप यहाँ पर काफ़ी अच्छे से मसाला हमारा भून रहा है। मैं यहाँ पर इसमें पानी ऐड कर दूँगी। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम दाल ली है बनाने के लिए, तो मैं यहाँ पर इसमें अपने हिसाब से पानी ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर तीन ग्लास पानी ऐड कर दिया है। अब मैं यहाँ पर इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। पानी में उबाल आ रहा है तब तक मैं यहाँ पर इसको दाल को धो लेंगे हम। तो मैंने दाल को धो लिया है। इतने टाइम में यहाँ पर उबाल आ चुका है। अब मैं यहाँ पर इसमें दाल ऐड कर दूँगी। सारी दाल हम यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे और हम यहाँ पर इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि दाल हम जब यहाँ पर ऐड करते हैं तो वो कुकर के तले में चिपक सकती है। तो हमको यहाँ पर दाल ऐड करने के बाद उसको एक बार मिक्स ज़रूर कर लेना है, अच्छे से चला लेना है। सारी दाल ऐड करने के बाद मैं यहाँ पर इसमें कुकर का ढक्कन बंद कर दूँगी और इसको हम यहाँ पर तीन से चार सीटी आने तक पकने देंगे और दाल को हम गला लेंगे। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे हम। तीन सीटी के बाद मैंने यहाँ पर देख लिया है, दाल हमारी काफ़ी अच्छे से गल चुकी है। दाल को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा गला सकते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को दाल बिल्कुल घुला हुआ पसंद होता है तो कुछ को इस तरीके का पसंद होता है, तो ये आप अपने हिसाब से गला सकते हैं। अच्छे से गल चुकी है। अब हम यहाँ पर इसका तड़का तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक तपेली ली है और उसके अंदर देसी घी ऐड कर दिया है। आप यहाँ पर चाहें तो तेल भी ऐड कर सकते हैं। घी मेल्ट हो गया, उसके बाद मैंने यहाँ पर इसमें लहसुन की कलियाँ ऐड कर दी है और यहाँ पर सूखी मिर्ची भी ऐड कर दी है मैंने। इसको हम अच्छे से फ्राई होने देंगे। जीरा ऐड कर दूँगी मैं यहाँ पर, हाथों में क्रश करने के बाद जीरा ऐड कर दूँगी। ये वाला तड़का तैयार करने के लिए हमको गैस की जो स्पीड है उसको बिल्कुल कम रखना है, क्योंकि घी जो है ना वो बहुत ही जल्दी जलने लगता है। तो इसके लिए हमको यहाँ पर बिल्कुल धीमी आंच पर ही ये वाला तड़का तैयार करना है। अगर आपके यहाँ पर घी ज़्यादा गर्म हो जाता है तो आप कुछ देर के लिए, आप कुछ देर के लिए गैस की फ्लेम को बंद भी कर सकते हैं। अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। मैं यहाँ पर अब इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर दूँगी और ये ज़्यादा स्पाइसी वाला नहीं है।
ऐड कर देंगे हम और इसको जल्दी से मिक्स करने के बाद हम इसमें दाल ऐड कर देंगे और ढक्कन को ढक देंगे, जिससे कि हमारी जो तड़के की स्मेल है वो इसी में रह जाए। कुछ देर हम इसी तरीके से ढक्कन को ढका रहने देंगे और बाद में हम इसको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। दाल को अच्छे से मिक्स कर लिया है। सारी दाल हम यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे और उसके बाद हम यहाँ पर गैस की स्पीड को मीडियम टू लो आंच पर कर देंगे ताकि हमारी जो दाल है उसमें अच्छे से उबाल आ सके। मैंने यहाँ पर इसमें धनिया पत्ती कट करके ऐड कर दी है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दाल को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करेंगे ना तो जितना भी तड़का होता है ना, वो सारा ऊपर आ जाएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसको धीमी आंच पर उबाल आने देंगे। दाल को मैंने यहाँ पर एक बर्तन में निकाल लिया है तो देख सकते हैं आप यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती और कट करके ऐड कर दिया है। हमारी जो उड़द और चना दाल की रेसिपी है, बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो चुकी है। आपको हमारी ये आसान सी रेसिपी कैसी लगी है, आप ज़रूर कमेंट करना और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं और हमारे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पर आपको बहुत ही आसान सी रेसिपी देखने को मिलेगी, जो इंशाअल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी।